पुलीस ने चार पई आवाहन किराये पर लेने वे गिरवी रखने वाले गिरवों का परदा फाश किया है पुलीस गिरवों के चार आरोपियों को गिरफतार कर उनके कबजे से पांच करोड की कीमत की चमवानलिस चार पई आवाहन बरामत किये हैं वहीं अब पुलीस आरोपियों सेन्यवारदा तो और गिरवों के अनसेदिस्यों के बारे में पूछ ताश कर रही है इंदोर की सम्मीब महुताना पुलीस ने फरजी दस्तावेश तयार कर चार पईया वाहन किराया लेने वगिर्वी रखने वाले गिरोगों का परदा पाश किया दरजल महुताना पुलीस को कई लोगों ने शिकायत की थी कि देवेंदर ठाकुर नामा की वगिवक उनसे उनकी चार पईया वाहन किराया पर ले गया था कुछ महीने तो उसने किराया दिया लेकिन उसके बाद से किराया देना बंद कर दिया और गाड़ी भी नहीं दे रहा है शिकायत को पुलीस ने गंबिर्दा से लेते हुए एक पुलीस की टीम तयार की और देवेंदर ठाकुर को गरफतार कर लिया पुलीस पुष्टाज में आरोपी ने चोकाने वाली बात कही ये सुनकर पुलीस ने पुलीस की कान खड़े हो गए आरोपी देवेंदर ने पुष्टाज में बताया कि वो आसपास के शेतरों में चार पई या वहानों की तलाश करता है और फिर वहान मालिक को ज़्यादा पैसो के लालस देकर फरजी एग्रिमेंट पर उनकी गाड़ी किराया पर ले लेता है उसके बाद आरोपी कुछ महिने तो किराया देता है उसके बाद किराया देना बंद कर देता है और गाड़ी के फरजी दस्तावेश बना कर उसे बेज लेता है इस काम का मुख्य सरगना देवेंद्रि ठाकुरता और उसके साथ तीन और आरोपी शाम, दीपक और डृतेश थे जो इसके काम में इसकी मदद करते थे चारो आरोपियों को पुलीस ने गिरफतार कर लिया है, वही इनके कबजे से चम्वालिस अलगला कमपनी की चार पर या वाहन बरामत की है जिनकी बाजार में कीमत पांच करोर रुपे बताई जारी है पुलीस पकड़े हुए आरोपियों से अन्य बारदातों और गिरफों के अन्य सात्यों के बारे में पूस्ताश कर रही है साथ ही इस गिरफों का परदापाश करने वाली टीम, पुलीस टीम को एसपी ने बड़ाई धी और दस अज़ार रुपे का हिनाम दिया थाना महु में कल एक बड़ी उलेखनी है सफलता प्राप्त हुई जब कुछ आबेदकों ने थाने पर ये जानकरी दी थी कि सुरहन ठाकुर ने हमसे गाड़ी कराय पर ली थी प्रतिमा 20-30-35,000 कराय पर लेके जिस पर कार की गाड़ी थी और एक दो महीने हमारी गाड़ी का कराय दिया और उसके बाद उसने गाड़ी का कराय देना बंद कर दिया कई महीने हो गए और हमारी गाली भी हमको नहीं मिल रही है ना हमारी गाली बापस कर रहा और ना ही क्राया दे रहा हूँ जब यह सुचना थानाप्रवारी को आई थानाप्रवारी ने अडिशनल SP महू शरी पुनित गैलोत और STOP महू शरी विनोश सर्मा की जानकरी मिलाए और इन तीनों के द्वारा स्नुक्त प्रयासों से हमारे पास इनीशली दो फर्यादी थे परनतु यह सुर्यन थाकूर को बुला कर पुलिस ने गालियों के वारे पुंशताच की है तो उसकी निसा देई से अभी तक पुलिस ने जहां-जहां उसने गिरमी रखी थी 46 गालिया जिसमें हर कंपनी की हर ब्रांड की दो लाख रुपे से लेकर पांच लाख रुपे से लेकर दस बारा लाख रुपे तक की गाली है वो इसके कबजे से बरामत कीगी अभी तक 44 फर्यादियों में से 43 हमारे सामने उपस्तित है उमीद है कि जब ये आप सब के माद्यम से मार्केट में जाएगी तो कुछ फर्यादी और आ सकते हैं सुरेन थाकूर के साथ में उसके साथ साथ उसके तीन अन्य साथी शाम सुनेरे दीपक रगवंसी वारितेश वर्मा भी इस अपरादिक प्रत्त में सामिल थे इनकी मोडस ओपरेंडी थी कि ये पहले संपर्क करते थे कि भई आप के पास अगर गाड़ी है तो हम उसको क्राय से लगा देंगे और आपको अच्छा क्राया मिलेगा ऐसा भी आया है कई लोगों को इनोनों गारियां फाइनेस करवा दी एक लाख दो लाख रुपे उसके दिये और उसको गारियां फाइनेस करवा दी कि किस ताएगी उससे जदा आपको मन्तली क्राया मिलेगा और बाद में दो मेने तीन मेने का कराय दिया किसी को एक मेने का दिया बीच में दो मेने लॉकडाउन का महाना बनाया और इस तरह से इसने फरजी कागज बना कर इन गालियों को अपनी बना कर आसपास के छेतर में उनको बेश दिया या गिर्भी रख दिया तो इस परकार से देवंद ठाकुर जो मुल अपरादी है वो देवंद ठाकुर तता उसके साथियों ने कम से कम दो करोल रुपे से ज़्यादा मार्केट में इस परकार की गालियों को गिरवी रखे उसको अपनी अयाशी में उडा दिया अभी तक ऐसा पता लगा है और बहुत सारे फर्यादी भी सामने आ सकते हैं तो मेरे इस तर से दस अजार रुपे के नगध दिराम की कोशला की गई है जो की गालियों को कराय से लेते थे बाद में उसके फर्जी पेपर बनाके दूसरे लोगों को तलास करके जिनको जरूरत होती थी या उनको बोलते तो दस लाक रुपे की गाली है और हमें पैसे की जरूरत है तो आप दो लाक रुपे दे दो चार लाक रुपे दे दो और इस तरह सो उसके पास गाली छोड़ देते थे तो ऐसे अभी तक चार आरोपियों के बारे में चार आरोपियों को पुलिस ने गरपतार किया है और जैस केस में और गाड़ियां या और आरोकियों की संलिपता भी सामने आ सकती है